Welcome to Pinnacle Online Coaching Classes आज मैं आपके साथ कर रही हूँ एक SSE CGLT A3 पेपर और ये है हमारा Paper Code 1101 इसमें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि स्टूडेंस ने किस प्रकार से ये Paper Attempt किया है वो कौन थे जुन्होंने बहुत अच्छा लिखा है कुछ आपने जो मुझे नेगेटिव चीज़े लिकर बेजी है जो नहीं अची लगी वो क्या थी वो सब कुछ मैं इसमें डिस्कस करने वाली हूँ Paper Code है हमारा 1101 सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका Topper कौन है इसके Topper है प्रभाकर पांडे प्रभाकर पांडे इन्होंने हमें जोइन किया है फ्रम अयोध्या इन यूपी अयोध्या से यूपी से इन्होंने हमें जोइन किया है हिंदी मीडियम में लिखते हैं ये और ये Topper है इनको overall मिने हैं 100 में सी 67 marks मैं आपको बताना चाहूँगी कि marks भी किस basis पर किसाधार पर allot करते हैं हम Relevancy का मतलब है कि जो आपने लिखा है क्या वो प्रसांगिक है क्या वही लिखना था या आपने इदर उदर की बाते जादा लिख दी examiner को गुमरा करने की कोशिश की फिर है हमारी spelling grammar ये Total 50 marks दिये गए थे आपके 200 शब्दों में लिखना है 400 तक आपके words चले गए तो word limit में लिखा है कि नहीं उसमें 6 नंबर है content quality कैसी थी उसके लिए 6 नंबर है जो format है क्या आपने format को follow किया है उसके लिए 6 नंबर है writing कैसी थी आपके लिए उसके भी 6 नंबर है सभी papers को इस तरह से evaluate किया गया है same pattern follow किया गया है letter के लिए मैं पहले इनके essay और letter आपके लिए पढ़ देती हूँ और बताओंगी मुझे वो क्यों अच्छे लगे और उसके बाद फिर वापस आएंगे नोंने कितने mark score किये हैं उस पर तो ये प्रभाकर पांडे का essay है और हमने जो निबन लिखने के लिए दिया था वो दिया था परियावरन समस्याएं कारण प्रभाव और समाधान देखिए ये बहुत ही relevant topic है काफी इस पर बाती हो रही है environment से related कि causes क्या है उसके बाद इसके effects क्या है solutions क्या है इसके बारे मैं आपको discuss करना था अब मैं discuss करती हूँ क्या आज एक सामन जस्य पूर्ण विकास की परिकल्पना करना इतना आसान है हमने जल, थल और नब तथा परियावरन के हर छेत्र में आज विकास की गाथा लिखी है परंतु साथ ही हमने अनेक परियावरनिय समस्याओं को जन दिया है जल प्रदूशन, वायू प्रदूशन, मृदा प्रदूशन रेडियो धर्मिता प्रदूशन ये सभी हमारे वातावरन के लिए नित प्रती दिन घातक होते जा रहे हैं बहुत ही अच्छा है इन्होंने स्टार्ट किया कि येस डिवलाप्मेंट तो है लेकिन इसे बहुत सारी समस्याओं भी उत्पन होई है जब हम सूशमता से देखते हैं तो सभी परियावरनिय समस्याओं के बाद इन्होंने लिखा है कि जड मनुष्य स्वयम नजर आता है उद्योगी करण आधुनी करण तथा मशीनी करण ने वातावरन में जहरी ले तथा हानी कारक पदार्थों को बढ़ावा दिया है उद्योगों से निकलने वाले कचरे आधुनी करण के नाम पर वृक्षो की कटाई वहानों उद्योगो तथा चिमनियों से निकलने वाला दूआ, इलेक्ट्रोनिक व्यर्थ मशीने, तथा अनेक राष्टो द्वारा किये जाने वाले नाब किये परिक्षन, सभी प्रियावरण प्रदूशन के कारक हैं, देखो इन्होंने जितने causes हैं, उनको बहुत ही अच्छे से 2-3 sentences के अंदर blend कर दिया है, काफी सारे essays जो हमने evaluate कि है, पिलाकिल टीम ने evaluate कि उसमें हमने क्या पाया, कि कुछ है ने तो exactly pollution है, क्या, उसको समझाने में बड़ा time लगा दिया, कि water pollution है, पानी गंदा हो रहा है, मृदा प्रदूशन है, soil गंदा हो रहा है, air pollution है, ये गंदी और, तो पहले त उसको explain किया, फिर explain किया, कि जब industrialization आया, उसके बाद क्या क्या हुआ, फिर आप factory लगाने लगे, फिर दुआ बहुत चोड़ने लगे, देखो, 200 शब्दों में इतने बड़े-बड़े paragraphs अगर आप बनाएंगे, जाहिर सी बात है, कि आपके पास कहने को बहुत कुछ रह ज जाएगा, शब्द आपके खतम हो जाएंगे, शब्द सीमा खतम हो जाएगी, लेकिन उन्होंने ये जो blend किया ना, और थोड़े से दो-तिन sentences में सब कुछ कह दिया, ये मुझे इनका बहुत अच्छा लगा, तो a star for this paragraph, हाला कि हमने विकास किया है, आगे कहते हैं, परंतु हम अनेक फल स्वरूप उत्पन हो रहे प्रभावों से, अपने वातावरन को और साथी अपने आने वाली पीडियों के लिए, भी समस्याओं का भंडार बना रही हैं, फिर आगे ये कहते हैं, वैश्विक तापिकरन, ब आपको भई हिंदी में लिख रहे हैं तो हिंदी में लिखिए ओके आगे ये कहते हैं वैश्विक तापिकरण एक सबसे महत्वपूर्ण समस्या है इन्होंने सिर्फ देखो इसको मेंशिन किया है जिसका प्रभाव परियावरन के हर तत्व को प्रभावित कर रहा है यहां पर स्टूडेंट्स ने उसको एक्स्प्लें किया है टॉपिक को हमेशा समझो ओके सबसे महत्वपूर्ण समस्या है जिसका प्रभाव प्रियावरन के हर तत्व को प्रभावित कर रहा है साती अनेक नई बिमारियां प्रदूशित पानी हानिकारा खादपदार अमल वर्षा ब यहां पर अपनी प्रकृती होना चाहिए कि रक्षा करें ऐसे प्रद्योगों को विक्सित करें जो फिर उन्होंने कच्डे कच्रा धुआ तथा अनेक प्रदूशन से मुख्त हो बायो डीजल यह रिक्षा जैसे विकास हो नाब के प्रिशिक्षन बंद हो वनरोपन अधिक से अधिक हो तधा परियावर्णिय सदभावना का विकास करें प्रकृती ने हमें सीचा है हमें इसे सुरक्षित रखें इन्होंने लास्ट वाले परग्राफ में क्या किया है लास्ट वाले परग्राफ में इन्होंने solution दिया है यूँकि topic ही हमारा क्या था topic ही हमारा ये था कि कारण क्या है, कारण भी नोंने बताए, प्रभाव भी नोंने बताए, समाधान भी नोंने बताए तो इनका जो essay है, ये first क्यों है, ये number one क्यों है क्योंकि इनोंने essay को बहुत ही अच्छे से balance किया और अगर आप मैंसे पूछे कि इनोंने कितने शब्दों में लिखा है, तो मैं आपको बताना चाहूंगे कि इनोंने exactly use किये है, 252 words, 252 words, आप मैंसे कुछ लोगोंने causes बहुत detail में explain कर दिये कुछ ने effects बहुत detail में explain कर दिये, कुछ ने solution का दो जिक्र ही नहीं किया तो वहाँ पर मैं यह नहीं कहूंगे कि आपकी balanced approach थी, सब कुछ इनोंने relevant और बहुत अच्छा लिखा अब हम देखते हैं कि इनको मैंने marks कितने दिये हैं relevancy कि अगर बात की जाए तो 10 में से मैंने इनको 7 अंक दिये है spelling grammar में इनको 4.5 नंबर मिले, शब्द सीमा में 4.5 नंबर मिले, content quality इनकी अच्छी थी, 4.5 नंबर format को follow किया, अलग-अलग paragraph बनाए, हर topic को एक अलग paragraph में deal किया, बिलकुल सही, format इनोंने follow की क्या इनकी writing neat and clean थी, नहीं, neat and clean तो मैं नहीं कहूंगी, यहाँ पर प्रभाकर आप improve कर सकते हैं, आपको 6 में से 2 नंबर मिले, अच्छे sentences बनाए, yes, 3.5 नंबर 5 में से, और क्या इनके निबंध में एक flow था, yes, था, इनको 3.5 नंबर उसमें मिले, तो total इनको मिले 50 में से 34, और ये छोटे-छोटे इनको 2 stars भी मिले, एक बड़ा और एक चोटा star, अब हम देखते हैं कि इनको नहीं लेटर में क्या लिखा और लेटर पर क्या topic था, लेटर जो आपको लिखना था, अपने छेतर में हो रही, बिजली से उत्पन समस्याएं, बहुत जादा बिजली कट लिखा, एक लाइन छोड़ी, डेट डाली, फिर एक लाइन छोड़ी, फिर संपादक, दैनिक, जागरन, सिविल लाइन, सफैजाबाद, उत्तर परदेश और इस तरह से, आप में से कुछ लोग ये लाइन नहीं छोड़ रहे हैं, इसको छोड़ो, ये बहुत अच्छा, क् आपका पेपर लगता है, साफ सुत्रा पेपर लगता है, उसके बाद इनोंने विशे लिखा, लगातार बिजली कटोती के संदर्भ में, वेरी गुड, उसके बाद ये क्या कहते हैं, उसके बाद ये कहते हैं, श्रीमान, मैं आपके लोग प्रिय समाचार पत्र द्वारा, शहर में हो रही लगातार बिजली कटोती तथा उससे उत्पन समस्याओं को बिजली विभाग के अधिकारियों तक पहुचाना चाहता हूँ, वेरी नाइस, ओके, विल्कुल स्टार्टिंग में, क्यों चिट्टी लिख रहे हैं, इनोंने साफ बता दिया, शहर की जंता बूट पार्ट जैसी घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, आज के संगर्शपून जीवन में प्रतियोगी चात्रों को ऑनलाइन परिक्षा देनी पड़ती है, जिसके अभ्यास में बिजली कटोती से चात्र पिछड सकते हैं, बिजली की विवस्ता एक आवशक सेवा है, फिर भी अधिकारी अपने करतवे का पालन ठीक से नहीं कर रहे, जनता के हिद को ध्यान में रखते हुए, इस पत्र को अपने समाचार पत्र में उचित स्थान देने की क्रिपा करें, उसके बाद धन्यवाद, उसके बाद भवधिये, बसा जो भी है इन्होंने साइन किया, ठीक साढ़े पांच नमबर, राइटिंग निटन क्लीन है, फिर दो नमबर, एफेक्टल सेंटेंस साढ़े तीन और कोहजिवने साढ़े तीन, तो टोल इनको यहां पर हमने कितने मांक्स दिया है, इस इस 33, इनको मिले है, टोल 67, ओके, very well written, अब हम आगे चलते हैं, and now I shall discuss a paper in English medium with you, the topper for English medium is Namita, and Namita has written to us from Guru Gram in Haryana, so Namita has scored overall 65 marks, and now let me read her essay to you, she writes, what is environment, environment is an envelope which protects and surrounds us, although the protective nature remains only till it is not contaminated and exploited for individual means, today, today frequently organized world summits, climatic agreements and a number of protocols on environmental issues, somewhere fails to execute that strategy, and what remains is the gloomy and dilapidated ecosphere to worry about, see this was one of the best introductions, and she began in a very, very nice way, we got plenty of essays, we got plenty of essays, where the student started by describing exactly what is environment, environment is a protective covering around us, it is made up of gases, there is oxygen in it, there is water there, oxygen and water is required for life on earth, and all that has been explained, but just look at the way she has, it is a right size of introduction, if you ask me, how is the introduction, just exactly right size, some of you have made it very long, it is just the right size, and immediately after describing what exactly is the environment, she has come to the topic, she has immediately related to the way it is being damaged, and the way it is impacting life on earth, so very, very nice beginning Namita, you touched my heart from here itself, okay. Shockingly in India, shockingly in India, every year, about 1 lakh people die only of pollution, and associated diseases, be it water, air, or any other variant of pollution, the effects are always fatal, if one tries to examine the cause, one ends up pointing to oneself, since we the humans first exploit nature to its maximum, and then again it is we, who remark sarcastically, that what has become of the earth, exponentially increasing industrialization, that leads to setting up of unbridled factories, results in nothing but a sick environment, change of paragraph, consequences of nature's exploitation are so disastrous, that in some of India's major cities, life expectancy is below 50 years, deteriorating levels of air makes it hard to breathe properly, A sharp hike in carbon emission over a decade, has alarmingly increased global warming, and greenhouse effect, moreover, people falling victim to waterborne diseases, like diarrhea, cholera, are also growing in nature, very well, she has divided her entire essay, now contemplating one possible solution, this can't be said that nothing has been done so far, rather stringent steps have been taken, But all this failed due to inefficient implementation, the need of the hour is to make a collaborative effort by all the nations, keeping aside mutual issues, and focusing only on the protection of mother earth, I felt the solutions given by her were very short, solutions, because she had to, you have to give a very positive ending, and you needed to focus on solutions more, You could have written about various agreements that are there, various international treaties that are there, steps taken, like we had an odd even scheme in Delhi, you could have mentioned about that, you could have mentioned about people's movements, you could have mentioned about use of solar energy, wind energy, so many things could have been mentioned in the solutions, that's why I've written for her, solutions are too short, it seemed like an abrupt ending, okay, let's move on. Now let me discuss her letter with you, this is the address, Park Street, New Delhi, 16 September 2017, the editor, Hindustan Times, New Delhi subject, irregular electricity supply in our locality, sir, through the prestigious column of your newspaper daily, I would like to draw the kind attention of concerned authority, towards frequent power cuts in our area, sir, it's been one month since our locality has been suffering due to disrupted electricity supply, housewives, school going children and housewives, school going children and working people, who get their study time in night, only are in the are in the miss suffering once, since the summers are going on, I didn't like this sentence, it seems like it's a translation from Hindi, since it is the summer season, it becomes intolerable for us to survive without smooth power supply, also the non uniformity of power supply is affecting our electronic devices and appliances to a great deal, especially laptops and computers. This is my sincere request to the authority to regulate the electricity as soon as possible, thank you, yours truly ABC. So, this was the letter written by her, letter was not as good as the essay, but let's see what has she scored in both of them. See, for her essay, she has got 33 marks, relevancy, she has got 6 marks, spelling, grammar 4 marks, word limit 4 marks, content quality 4 marks, format 4 marks, writing was neat and clean, okay 4 marks, effective sentences 3.5 and cohesiveness 3.5. For her letter, for her letter, she has got 32 overall, so that makes us 4.65, congratulations Namita. Now, let's move on to some more, some more letters and essays which I liked, okay. This is Ashwini Kumar from Patna and Ashwini Kumar from Patna, the way he has described the causes, okay. What are the causes for pollution? That was a very nice paragraph. See, use of fossil fuels has increased the concentration of particulate matter in air. Further emission of carbon dioxide has triggered the clock of a future catastrophe known as climate change. Use of CFCs has already created a hole in the ozone layer, giving a passage to carcinogenic UV rays to hit the earth. Dumping of harmful effluents directly into water bodies and improper solid waste management have made our holy rivers a dustbin. So, this paragraph where he has given all the causes and their effects, that's very nice. So, Ashwini star to you for this. Let me give you a double star. Our student from Patna. This is Nitish Parasar and Nitish Parasar has written to us from Rajasthan, okay. Let me just describe to you what Nitish has written. Nitish is from Swai Madhopurin Rajasthan. Inhnoonee Hindi main ka jook patr hai ho muche bhoat acha laga. Thik hai? To dhekho bhoat bhaadhiya saaf sutri handwriting. Toh, jab saaf sutri handwriting hooti hai na. Toh examiner ko, usko jyadha number dhenne ka amand to wiesse hi karta hai. Or, jab gandhi hooti hai, toh kaatne ka amand bhi karta hai, ki number kaat diya jayin iske. Toh jaraa saaf sutra likhne ka priyas karayin aap loog. Rajasthan, Dinaakfriya par diya hai, Sewa me, Sampadak, Mohadeya, Isara, Vishay, Bijli ki avavasthah ke karen hui kati naiyong ko ujagar karne hii tu. Inhnoe nai ye likha hai, okay. अब हम देखते हैं, आगे क्या लिखते हैं, ये श्रीमान जी, मैं आपके लोगप्रिय समाचार पत्र के माध्यम से, नगर में फैली Bijli की अव्यवस्ता की ओर, Bijli विभाग के उच अधिकारियों का ध्यान आकर्शित करना चाहता हूँ. हमारे इलाके में Bijli का बड़ा अभाव है, दिन में सिर्फ दो घंटे ही Bijli आती है, और सारा दिन गुल रहती है, खाना खाने के समय तो Bijli आती ही नहीं, बच्चों की परिक्षाओं का समय है, Bijli न आने के कारण उनकी पढ़ाई बाधित होती है, बिजली के अभाव में पानी की आपूर्ती भी बंध हो गई है, इस कारण नगर व्यासियों का जीवन दूभर हो गया है, आप से विनम्र प्रात्ना है कि आप अपने समाचार पत्र में हमारी समस्या को मुक्य प्रष्ट पर प्रकाशित करें, ताकि बिजली विभाग इस नगर की सुध ले, तथा हमें इस समस्या से छुटकारा मिले, नितीश पराशर, तो इन्होंने बहुत अच्छा लेटर लिखा, लेटर के लिए अब एक थामसा पूके, आपने बहुत बढ़िया लेटर लिखा, मैं आपको कुछ एक बाते भी बताना चाहूंगी, लेटर के बारे में कुछ स्टूडेंट्स ने बड़े एक्जागरेटेड वर्जन लिख देते हैं, आप जैसे कुछ एक ने लिख दिया, कि रात में अंधेरा होता है, तो जंगली जानवर हमारे घरों में गुज जाते हैं, कुछ एक ने ये लिखा, क कि हमारी कॉलोनी में तो, क्योंकि बिजली पू लगातार पिछले 15 दिनों से गायब है, इसलिए ना मोटर चल रही है, ना पीने का पानी है, तो हमें भारी कीमतों पर पानी बहुत दूर से खरीद कर लाना पड़ता है, देखो, डोंट इग्जागरेट, बहुत बढ़ा च दिशत मास्क लगा कर घूम रही है, कुछ एक नहीं भी लिखा है कि दिली में तो, दो किलोमेटर चलने पर ऐसा लगता है, मानों कि आपने 100 सिगरेट पीली हो, इतना ज़्यादा प्रदूशन है, इतना इग्जागरेटेड वर्जन आप लोग ना दे, इतना इग्जागर प्रदूशन तब होता है, जब जोर से बैंड बचता है, जब हवाई जहाँ जोड़ता है, क्या ये सब आपको लिखना था, मैं ये तो नहीं कह रही हूँ कि ये चीजे बिल्कुल irrelevant थी, बही related है, लेकिन अगर मैं अपने बेटे से भी पूछूँगी, ज़रा बताना, पल तो लगाने है, परंतु क्या केवल वही करना है, आपको पेड भी लगाने है, और बहुत सारी चीजों पर भी ध्यान देना है आपको, जो international treaties होती है, agreements होता है, उनको strictly implement करना है, जो दोशिय उनके किलाफ कारवाई करनी है, जो हमारे rules and regulations उनको strictly implement करना है, तो बहुत सारे students न उसको गोल गुमाने की कोशिश मत करो, वो सब को जानता है, कुछ एक ने भोपाल गास tragedy के बारे में 4-5 papers ऐसे भी थे जिसमें भोपाल गास tragedy का जिकर किया गया, और करीब 120 शब्दों में उस tragedy को describe किया गया है, येस आप भोपाल गास tragedy का जिकर कर सकते थे, परंतु क्या इत versions ना दें, irrelevant, अगर बहुत सारे students ने start किया, कि धर्ती हमारी माता है, परंत हमने अपनी माता का क्या हाल कर दिया है, धर्ती पर हम क्यों रह रहे हैं, यहां पर पानी है, यहां पर हवा है, सांस लेने के लिए हवा चाहिए, शुद्ध हवा चाहिए, गाउं में शुद्ध हवा होंगे, तो इन चीजों पर आप बड़ा ध्यान दीजिए, इधर उधर की बाते लिखोगे, गुमाओ के examiner को, वो भी आपको गुमा कर goal number ही देगा, ठीक है, तो यह goal number नहीं चाहिए, 0 नहीं चाहिए, ध्यान दीजिए, seriously अपने काम को लीजिए, यह एक और लड़की है, स CERN over frequent power cuts in our area, respected sir madam, I Suman Kumari would like to state that there is a problem of frequent power failure in our locality, this leads to disturbance in our day to day life, education of our children is badly affected by this problem, we are not able to use our gadgets because of this load shedding and thus we have become digitally blind, due to this hot weather, we are not getting a proper sleep and feeling nausea all over the day, all the time, there is hardly any area which is not affected by this problem, I therefore request you to highlight this problem of our area of load shedding so that the attention of the authorities can be drawn up on this problem, I shall be highly obliged to you, और मैं निलको लिखा good for letter but make clearly visible paragraphs, okay, clearly visible paragraphs बनाईये, आपके लिए यह बहुत जादा important है, okay, तो इसी के साथ यह video presentation खतम होती है, जिसमें कि मैंने जिन लोगों ने अच्छा लिखा environment वाले topic पर और इस letter को उनके papers आपके साथ discuss किये, मेरी शुब काम लाई आपके साथ है और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप आगे भी फटा-फट on time हमें लिखकर भेजते रहेंगे, ताकि हम evaluate करके आपको feedback दे सकें, so all the best, thank you for watching, bye bye